Banjara community के जो शिक्षित युवा हैं उनके नाम पर कोई और उनका जाति प्रमाण पत्र निकाल रहा है, जिससे वे नौकरियों से वंचित रह रहे हैं। और इसी मुद्दे को लेकर सामाजिक न्याय मंत्री के पास शिकायत की गई है, याचिका दाखिल की गई है और उस याचिका को सपोर्ट करने वाले उद्यमी FiveBricks के एमडी RajeshRathod साहब हमारे साथ हैं। सर, आपको क्यों ऐसी जरूरत पड़ी कि अब धर्मपीठ के साथ खड़े होकर आप युवाओं को न्याय दिलाने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं?
क्योंकि हमारा जो कास्ट है वो पूरा मेहनत करके खाने वाला पूरा कास्ट कम्युनिटी है। हमारे समाज में मतलब एक तो पहले से हम लोग शिक्षण में बहुत सारे पीछे पहले से थे और आज हमारा ये है कि हम जो भी जितने भी पढ़े पढ़े लिखे हमारे समाज के जितने भी लड़कियां हैं, युवा हैं, पढ़कर कुछ ना कुछ बनना चाहते हैं, कुछ ना कुछ हौसला लेकर बाहर निकलते हैं। एक्चुअली क्या है ना कि महंत हमारे जीतू महाराज है जो भक्तिधाम और हमारे समाज के गुरु है, इनके पास हमारे कास्ट के बहुत सारे बच्चे जो मतलब पढ़ाई करने के बावजूद उनके पास जहाँ जब मतलब गवर्नमेंट नौकरी या फिर कोई सर्विस के लिए अप्लाई करते हैं तो उनसे पहले कई ऐसे कास्ट सर्टिफिकेट लेके बंजारा भामटा के अलग अलग डॉक्यूमेंट्स बनाकर हमारी जो नौकरियों के जितने भी पद है उसमें से फिफ्टी परसेंट या फिर चार अगर कोई हमारी कोई पद है तो उसमें से एक दो तो ऐसे ही चला जाते हैं। पहले तो एक तो हमारा आरक्षण कम है और उसमें भी अगर ये चीज़ें सब होती रहेगी तो हमारे जात के जितने भी बच्चे युवा हैं पढ़ रहे हैं उनके साथ ये बहुत बड़े पैमाने पर अन्याय हो रहा है। और मैं भी मानता हूँ कि हमारे जो मतलब समाज हमारे लिए कोई नहीं, हर किसी समाज के लिए अपनी अपनी एक गवर्नमेंट ने और संविधान ने दिया हुआ एक अपना आरक्षण है, उसको अगर अच्छे से अपने अपने लेवल से अगर यूज किया जाए तो हर कोई अपनी अपनी कास्ट के लिए प्रगति कर सकता है। पर पिछले कुछ मतलब 20-25 साल से जैसे कि हमारे कास्ट के सर्टिफिकेट डुप्लीकेट बना के दिए जाते हैं, जिसमें तहसीलदार और बड़े-बड़े अधिकारी होते हैं, जिसके खिलाफ कोई हमारे जैसे सामान्य लोग नहीं जा सकता कि कोई उसके अगेंस्ट खिलाफ कंप्लेंट नहीं कर सकता। पर हमारे जे RajeshRathod करके याचिका उन्होंने दाखिल किया है, आज हम सब लोग मतलब महंत जितेंद्र महाराज, मैं खुद और हमारे जो RajeshRathod याचिका करता है और एक नेहा करके लड़की है, एमबीबीएस किया हुआ है, पर आज वो बोलती है कि मैं इतनी सारी पढ़ाई करने के बावजूद भी मैं कहीं गवर्नमेंट नौकरी पा नहीं पा रही हूँ। कि उसका रीज़न है कि अपने कास्ट के बच्चे जो भी पढ़ रहे हैं तो उससे ज़्यादा कहीं अदर कास्ट के लोगों ने मतलब अपनी कास्ट का सर्टिफिकेट बनाकर इसका गलत उपयोग कर रहा है। तो इसके लिए मुझे लगा कि ये मेरा बिजनेस जो भी है FiveBrick रियलिटी प्राइवेट लिमिटेड, मैं पिछले चार साल से रियल एस्टेट का बिजनेस करता हूँ और बहुत सारे लोगों के मतलब घर बनाने का मैं सपना साकार करता हूँ। पर आज मैंने ये सोचा कि अगर मैं दूसरों का घर बना रहा हूँ तो मेरे घर में भी कुछ मतलब खराबी हो रही है, जैसे मेरे समाज में मेरे लड़कियों के लिए जो भी प्रॉब्लम्स हो रहे हैं उसके लिए मुझे कहीं हाथ मतलब उनके साथ मुझे साथ देना चाहिए।
काम है, जिम्मेदारी है, जाहिर तौर पर नेताओं की है, राजनीतिक दलों की है, और जो इस कम्युनिटी में अधिकारी हैं, जो उस मुकाम तक पहुंचे हैं, उनकी जिम्मेदारी बनती है। आपको नहीं लगता कि ये सारे के सारे लोगों ने पूरी तरह से अपने ही कम्युनिटी को एक तरह से नज़रअंदाज कर दिया है, इसलिए सबसे बड़े गुनाहगार वही हैं?
जितने भी राजनीतिक लोग हैं या फिर जितने भी हमारी संगठनाएं हैं, ये सब लोग काम करते हैं अपने खुद के स्वार्थ के लिए। और मुझे, मैं ना किसी राजनीतिक से नाता रखता हूँ या फिर ना किसी संगठना से मैं अपना कुछ नाता रखना चाहता हूँ। इसका रीज़न ये है कि मैं और ये काम करने के लिए कोई पद या फिर किसी संगठना का मैं अध्यक्ष होना कोई ज़रूरी मायने नहीं रखता। मैं चाहता हूं कि मेरे जो भी अपने लोग हैं, मेरे यानी समाज का कोई भी घटक हो, उसके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। मैं ये नहीं बोलता हूं कि मेरे समाज के साथ नहीं होना चाहिए, समाज के या फिर हमारे जो भी इंडिया में जो भी इंडियन लोग हैं उसके साथ जितने गवर्नमेंट के और संविधान के खिलाफ, संविधान के साथ जितने अधिकार उसको दिए गए हैं उसका हंड्रेड परसेंट उसको यूज़ हो और उपयोग हो, उसका सदुपयोग होना चाहिए।
उसका सदुपयोग होना
ये मेरी सदिच्छा है। और मेरे समाज के लोगों के साथ अगर ये होता है तो मैं कदापि ये सहन नहीं करूँगा। मैं पिछले बहुत सारे दिनों से मैं अपने गरीब लोगों के साथ मतलब लड़कों को पैसे और कुछ मतलब किताबें देकर पढ़ा कर उनको उनका सपना साकार करने में मैं अपना योगदान देता हूँ। अगर वो पढ़ाई करने के बावजूद भी अगर ये प्रॉब्लम्स उनके सामने आते हैं तो ये सबसे बड़ा एक दुखद घटना है। तो
ड्रॉबैक होगा। आपको नहीं लगता कहीं आप राजनीतिक ट्रैक पर जा रहे हैं? क्या आप राजनीति में प्रवेश करने की तैयारी में तो नहीं है?
ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मैं मैं सिर्फ मेरे समाज के लिए कुछ कार्य कर रहा हूँ और मैं कोई राजनीतिक व्यवहार रखना भी नहीं चाहता हूँ और मैं रहूँगा भी नहीं। मैं बस मेरा एक ही उद्देश्य है कि मेरे समाज के जितने भी सामाजिक और लोग हैं इनके साथ कोई किसी चीज़ का अन्याय ना हो, बस यही मेरे इस चीज़ का उद्देश्य था। और जो हमारे जीतू महाराज है, ये भी कोई किसी राजनीतिक लोग से कोई संबंध नहीं है। इनका सबसे बड़ा हेतु है कि समाज के साथ कोई अन्याय नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो समाज के गुरु माने जाते हैं हमारे समाज में, जो आज सबसे ज़्यादा उनको मतलब पूरे दुनिया से और पूरी इंडिया से हम सब लोग हम उनको देखने के लिए जाते हैं। आज वो हमारे लिए मतलब दिन रात समाज के लिए भागते हैं। अगर इतना बड़ा आदमी अगर समाज के लिए मतलब इतना सारा समय दे सकता है तो हम तो कुछ भी नहीं। आज हम ज़िंदगी के जो, जो भी दो पल जीते, पहले अपने अपने घर के लिए हो और उसके बाद में अपने समाज के लिए होना चाहिए। ये मेरा उद्देश्य है। इसके अलावा मेरे इसके पीछे कोई हेतु और कोई उद्देश्य नहीं है। बस हमारे जात के साथ कोई अन्याय ना हो, यही हमारा एक मोटो है।
फाइव ब्रिक्स और Rajesh Rathod बतौर एमडी किस तरह की भूमिका आपकी रहेगी आने वाले समय?
जिस तरीके से मतलब हमारे <clears throat> गुरुजी ने बताया कि अगर हमारे बच्चों के साथ अगर अन्याय होता है, अगर हमें उस चीज़ का न्याय नहीं मिलता है तो हम सब लोग धरना देंगे। मतलब अपने जहाँ पर भी हमारे जितने भी बच्चे, मैं तो ये कहूँगा कि धरना तो देंगे ही देंगे, पर अगर हमें इस चीज़ का अगर न्याय मिलता है तो हम तो बच्चे के, हमारे जितने सारे बच्चे हैं वो तो रहेंगे ही रहेंगे, पर हमारे कास्ट के जो इंडिया में दस करोड़ से भी ज़्यादा लोग रहते हैं तो सब लोगों को इकट्ठा करके हम इस चीज़ के लिए लड़ेंगे और इसके लिए जीतेंगे भी। ये हमारा हौसला है। और हम हम जितने भी दस करोड़ या ग्यारह करोड़ पूरा इंडिया में लोग हैं, सब लोग हम पौरादेही के जितने भी महंत लोग हो, इनके शब्द के लिए मरने के लिए भी रेडी होते हैं। तो जितने हमारे जीतू महाराज ने जो कहा है, हम इसके लिए हमारा जो भी हंड्रेड परसेंट योगदान हम जीतू महाराज के साथ में है। और इस चीज़ का हल जब तक नहीं नहीं मिलता और हमें इसका सवाल जवाब नहीं मिलता तब तक हम ये रुकेंगे नहीं। अगर आप पीछे जैसे भी हमको आज मुलाकात हमारी मुंडे साहब से हुई, उन्होंने हमको अगले पंद्रह दिन के भीतर इस चीज़ के लिए हल निकालने का एक हमको आश्वासन दिया हुआ है। हम लोग इसलिए हम उनकी शुक्रगुजार है कि वो हमारा पूरा जो प्रॉब्लम है उन्होंने सुना और उसके लिए उन्होंने हमें समय दिया। सबसे ज़्यादा बंजारा जो समाज है तो उनके ही मतलब मतदार संघ में आता है, जैसे परली बीड़ है ना, यहाँ पे सबसे ज़्यादा बंजारा बांधव है, तो हम लोग हमेशा उनके साथ है और वो हमारे साथ हमेशा है। तो ये आज एक उनके मिलकर उन्होंने जो हमको आश्वासन दिया, इसका एक, एक प्रूफ था कि वो हमारे साथ है। तो जो भी मतलब जितने भी कोई बड़े अधिकारी इसमें इन्वॉल्व हो, उन सबके साथ मतलब जो भी मतलब उन्होंने हमारे साथ अन्याय किया है, इसका जो भी उनसे मतलब मुबदला है वो लिया जाएगा, ये भी उन्होंने कहा है।
आ, सर बहुत बहुत थैंक यू. आपने कहा जैसा कि उम्मीद जताया है मैं FiveBricks के एमडी RajeshRathod जी ने कि जिस तरह से धर्मगुरु जितेंद्र महाराज जी ने इस मुद्दे को आगे बढ़ाया और सरकार से मांग की है, आपको उम्मीद है पूरा कि कहीं ना कहीं सामाजिक न्याय मंत्री इस बारे में गंभीरता से सोचेंगे। अगर इस पर सकारात्मक फैसला नहीं होता है तो जितेंद्र महाराज हैं ये पूरे समाज के युवाओं को लेकर सरकार के खिलाफ आंदोलन के लिए भी मजबूर होंगे। कैमरामैन रविचंद्र के साथ मैं सुधीर शर्मा, tv1india, Navi Mumbai. लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1Indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।